तो फाइनली हमारे एलॉन चाचा ने बाय कर लिया है Twitter with 44.2 billion dollars. जी हाँ, 44.2 बिलियन डॉलर्स में हम थोड़ा जाएंगे आज इस वीडियो में पास्ट में जाएंगे और चेक करेंगे कि कहानी शुरू कहाँ से हुई, एलॉन ने कब सोचा Twitter को बाय करने का और उनकी मेन रीज़न क्या है Twitter को बाय करने की, और Twitter ने अपना फ्यूचर इतना सिक्योर होने के बावजूद भी अपने आप को सेल क्यों कर दिया। तो मेरा नाम है Usman, चलिए अपनी वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो अगर हम थोड़ा पास्ट में चले जाएं, इसके कब शुरू हुआ ये सारा सीन, तो शुरू होता है जनवरी 2022 में, जब एलॉन ने अंडरग्राउंड रहते हुए Twitter में अपने स्टेक्स वगैरह बढ़ाना शुरू कर दिए और अप्रैल टेंथ को ये रिवील हो गया कि उनके 9.5% शेयर्स हो चुके हैं Twitter के अंदर। और फाइनली उन्होंने थोड़ा बहुत Twitter से निगोशिएशंस वगैरह करने के बाद फाइनली Twitter को परचेज कर लिया। अब Twitter को उन्होंने परचेज कर लिया तो इसका इफेक्ट एक individual पे कैसे पड़ता है, यानी अगर twitter elon ने Twitter को परचेज किया तो मुझे क्यों फ़र्क पड़ेगा इससे कि एलॉन ने परचेज कर लिया Twitter को। फ़र्क ऐसे पड़ेगा कि अगर आप लोग यूज़ करते हैं कोई भी सोशल मीडिया एप्लीकेशन, चाहे वो Instagram हो, Facebook हो और इवन youtube हो, अगर आप कोई भी यूज़ करते हैं तो डायरेक्ट इन्फ्लुएंस होता है किसी भी प्लेटफॉर्म के ऊपर। अब एक पब्लिक प्लेटफॉर्म को जब कोई एक प्राइवेट बंदा ओन करने लग जाए तो बाकी प्लेटफॉर्म्स के लिए एक अलार्मिंग सिचुएशन हो जाती है कि भाई पब्लिक प्लेटफॉर्म को एक प्राइवेट बंदे ने बाय कर लिया है तो अब इन सारे प्लेटफॉर्म जो बाकी रह गए हैं, इनकी पेरेंट कंपनी जो कि मेटावर्स है, अब उसके लिए एक अलार्मिंग सिचुएशन है कि हम देख सकते हैं कि फ्यूचर में भी कभी एलॉन इन कंपनीज को परचेज कर लें। अगर हम थोड़ा पीछे मेन रीज़न पे बात करें तो एलॉन ने तीन मेन रीज़न दिए हैं Twitter को बाय करने के। पहला रीज़न उन्होंने ये दिया है कि भाई Twitter पर बहुत सारे फेक और बॉट अकाउंट्स हैं जिनको हम आते ही बैन कर देंगे या फिर उनकी इंक्वायरी की जाएगी और जो सच में बॉट प्रूव हो जाएगा उस अकाउंट को डिलीट कर दिया जाएगा। अब Twitter पे अगर हम देखें कोई भी चीज़ ट्रेंड होना शुरू कर जाती है बगैर किसी रीज़न के। अगर हम कुछ ट्रेंड्स को देखें तो बगैर किसी वजह के या फिर इतने इंपॉर्टेंट नहीं होते, फिर वो चीज़ें ट्रेंड कर रही होती हैं। उसकी वजह ये होती है क्योंकि उसके पीछे बॉट अकाउंट्स होते हैं या फिर स्पैम अकाउंट्स होते हैं जो कि उसको ट्रेंड कर रहे होते हैं। तो जो सेकंड रीज़न एलॉन ने दी है वो ये दी है कि वो Twitter के एल्गोरिदम को ओपन सोर्स करने वाले हैं। इसका बहुत ज़्यादा इफेक्ट होने वाला है बाकी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर भी, individuals पर भी। काफ़ी इंपैक्टफुल उन्होंने एक रीज़न दिया है। अब इसकी वजह ये है कि अगर हम देखें फॉर एग्जांपल, अगर आप कोई ट्वीट करते हैं और आपका वो ट्वीट डिलीट कर देता है Twitter और आपको ये बता देता है कि जी ये हमारी कम्युनिटी गाइडलाइंस को वायलेट कर रहा है। अब डीप डाउन आपको ये नहीं पता कि आपने किस कम्युनिटी गाइडलाइन को वायलेट किया या फिर आपने क्या ऐसा किया जिसकी वजह से आपका ट्वीट डिलीट हो गया। अगर हम देखें एक social media account for example Donald Trump का अगर हम अकाउंट ले लें, उसको Twitter ने जब बैन कर दिया तो Twitter ने ये कहा था जी उन्होंने हमारी पॉलिसीज़ को इन्वेड किया है या फिर ये लोगों में हेट फैला रहे हैं जिसकी वजह से हमने इनको ब्लॉक कर दिया। लेकिन डीप डाउन किसी को भी ये नहीं पता कि वो पॉलिसी क्या थी, किस पॉलिसी के किस आर्टिकल के तहत उन लोगों ने इसको डिलीट कर दिया या फिर बैन कर दिया। अब एलॉन ने ये कहा है कि वो Twitter के एल्गोरिथम को ओपन सोर्स कर देंगे, यानी अगर आपको कोई चीज़ डिलीट करनी है या फिर अगर आप लोगों का कोई बैन होता है तो आप लोगों को पता होगा कि आप लोगों ने क्या गलती की या फिर किन कीवर्ड्स को लिखने से आप बैन हो जाएंगे, ये भी आप लोगों को पता होगा। अब इसका फ़ायदा भी है, नुकसान भी है। इसका फ़ायदा ये है कि अगर आप लोगों को पता चल जाएगा कि आप लोग क्या लिखने से बैन हो जाएंगे तो आप ऑब्वियसली वो यही नहीं लिखेंगे, आप उसका कोई ऑल्टरनेट वर्ड ले आएंगे। यानी अगर आप ओपन सोर्स को यूज़ करते हैं तो उसका चीट भी आराम से बनाया जा सकता है, लेकिन अगर उसका चीट बन सकता है तो उसको ब्लॉक भी किया जा सकता है। तो इसका फ़ायदा और नुकसान दोनों ही है।
और जो रीज़न एलॉन ने दी है Twitter को बाय करने की वो है फ्रीडम ऑफ स्पीच। अब एलॉन के मुताबिक Twitter एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं है, यानी अगर आप कुछ ऐसा लिखते हैं जो कि एक स्पेसिफिक ऑर्गेनाइजेशन या फिर स्पेसिफिक पार्टी के ख़िलाफ़ है तो Twitter उसको बैन कर देता है या फिर डिलीट कर देता है। हमारे पास बहुत सी एग्जाम्पल्स ऐसी मौजूद हैं। तो अब एलॉन के मुताबिक वो इसको एक फ्रीडम ऑफ स्पीच वाला प्लेटफॉर्म बनाने वाले हैं, या फिर जहाँ पर कोई भी कोई भी बात कर सकता है और उसको बैन या फिर डिलीट नहीं किया जाएगा। तो ये तीन मेन रीज़न दिए हैं एलॉन ने इसको बाय करने की। लेकिन अब तीन मेन रीज़न जो उन्होंने वो दिए हैं जो कि एक पब्लिक रीजंस है। अब पीछे अंडरग्राउंड पे क्या रीज़न है वो मैं आप लोगों को बताता हूँ। तो जो मेन रीज़न है वो ये है कि एलॉन जो Twitter है, सब स्पेसिफिकली Twitter की बात करें तो वो एक सोशल कैपिटल बन चुका है। यानी अगर हम देखें किसी भी सोशल मीडिया एक्टिविस्ट को देख लें, पॉलिटिशियंस को देख लें, या फिर हम सेलिब्रिटीज़ को देख लें, इन्फ्लुएंसर्स को देख लें, तो ये सारी कैटेगरी जितने भी हैं लोगों की जो कि इम्पैक्ट रखती है स्पेसिफिक बंदों पर, वो एक्टिव हैं Twitter के ऊपर एज़ कम्पेयर टू Instagram और एज़ कम्पेयर टू Facebook. तो अगर वो कोई भी इंक्लूडिंग एलॉन को भी हम देखें तो Twitter पे सबसे ज़्यादा एक्टिव हैं अपने किसी भी सोशल मीडिया अकाउंट से अगर हम कंपेयर करें तो हम Twitter जो है वो एक सोशल कैपिटल बन चुका है और हर किसी इन्फ्लुएंसर के पास ऑडियंस होती है। एक होती है ऑडियंस और एक है कैपिटलाइजेबल ऑडियंस। अब फॉर एग्जांपल किसी क्रिएटर की एग्जांपल ले लेते हैं। अब फॉर एग्जांपल अगर आप किसी एक क्रिएटर आप लोगों को ये कहे कि फॉर एग्जांपल आपने कोई भी प्रोडक्ट बाय करनी है या फिर कोई ऐसा क्रिएटर ले लें जिसकी जो आके आपको पसंद नहीं है और आपको वो कहता है कि आपने ये प्रोडक्ट बाय करनी है या फिर उसकी इंडोर्समेंट वगैरह करता है, फ़ायदे वगैरह बताता है, तो बहुत ही कम चांसेस हैं कि आप उस प्रोडक्ट को बाय करेंगे। लेकिन अगर वही प्रोडक्ट आपको कोई ऐसा क्रिएटर बताए जिसको आप पसंद करते हैं या फिर जिसकी फ़ैन फॉलोइंग बहुत ज़्यादा है, फॉर एग्जांपल डकी भाई ले लें या फिर कोई भी ऐसा क्रिएटर ले लें, वो आपको किसी प्लेटफॉर्म के बारे में बताता है और अपना बताता है कि अगर आप ये कोड यूज़ करेंगे तो आपको इतना फ़ायदा हो जाएगा, नुकसान हो जाएगा, तो आप उस प्रोडक्ट को एटलीस्ट एक दफ़ा देखेंगे ज़रूर और उसको पर, अगर आपको अच्छी लगेगी तो आप परचेज़ भी करेंगे। ये फ़र्क होता है ऑडियंस में और एक कैपिटलाइजेबल ऑडियंस में। अब Twitter के ऊपर एलॉन के पास ऑलमोस्ट 85.7 मिलियन की कैपिटलाइजेबल ऑडियंस है, यानी अगर वो एक बंदा ट्वीट करता है तो डॉज कॉइन की वैल्यू अप हो जाती है, बिटकॉइन की वैल्यू गिर जाती है, तो उसके पास बहुत सारा इन्फ्लुएंस है लोगों के ऊपर। अब अगर वो Twitter को ओन कर लेता है, जो कि कर लिया उन्होंने, तो अब वो किसी के बारे में ट्वीट करते हैं तो एक स्पेसिफिक बंदा एक पूरी मार्केट को हिला सकता है क्योंकि उसके पास कैपिटलाइजेबल ऑडियंस मौजूद है। अगर फॉर एग्जांपल वो ट्वीट करते हैं टेस्ला के ऊपर तो टेस्ला की वैल्यू बढ़ जाती है या फिर बिटकॉइन की वैल्यू गिर जाती है। तो इस तरह के चेंजेस करते रहते थे ट्वीट से। लेकिन अभी देखना यह है कि जो कि एलॉन की अपनी पेरेंट कंपनी टेस्ला है उसके ऊपर काफ़ी सारे चार्जेस हैं कि वो सोशल डिस्क्रिमिनेशन की वजह से उस पर उसको सू किया गया है, उस पर ट्वेंटी ट्वेंटी मिलियन डॉलर्स के फ़ाइन रखे गए हैं। और यहाँ तक कि रिपोर्ट्स हैं कि एक टेस्ला के ओनर ने अपनी टेस्ला की गाड़ी का रिव्यू दे दिया था यूट्यूब पर, तो उसको डिस्क्रिमिनेशन की वजह से फायर कर दिया गया। तो अभी देखना यह है कि अब एलॉन इन सब चीज़ों को कैसे हैंडल करते हैं और कैसे इम्पैक्ट होता है डिफरेंट लोगों के ऊपर इस, इस पूरे चेंज का। तो अब देखते हैं कि एलॉन भाई के पास इतना पैसा आ गया है कि आप 44 पॉइंट बिलियन डॉलर्स में तो आप एक कंट्री को भी ख़रीद सकते हैं, और I don't think कि PAKISTAN का अगर हम बजट दस गुना भी कर ले तो इतने डॉलर्स बनता है। तो देखते हैं कैसा इंपैक्ट होता है। तो यही थी आज की वीडियो। अगर आप लोगों को थोड़ा बहुत समझ आया है तो आप इसको लाइक शेयर SUBSCRIBE कर सकते हैं। मैं आप लोगों से मिलता हूँ अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।